india alliance की मेगा रैली की करते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के विरोध में विपक्ष ने राजधानी में आज एक मेगा रैली का आयोजन किया है और इसे INDIA गठबंधन के शक्ति प्रदर्शन के तौर पर भी देखा जा रहा है। आपको बता दें कि इस रैली में सोनिया गांधी, राहुल गांधी, लालू प्रसाद यादव, ममता बनर्जी, फारूक अब्दुल्ला, एम के स्टालिन, उद्धव ठाकरे, अखिलेश यादव समेत करीब 27 से 28 दलों के नेताओं के पहुंचने की संभावना है। वहीं कांग्रेस ने ये कल कहा था कि यहाँ रामलीला मैदान में आयोजित होने वाली विपक्षी गठबंधन यानी कि india alliance की Loktantra Bachao Rally का उद्देश्य किसी व्यक्ति की रक्षा करना नहीं है, बल्कि संविधान और लोकतंत्र को बचाना है। विपक्षी दल कांग्रेस ने यह भी कहा कि आज होने वाली रैली से लोक कल्याण मार्ग, जहां प्रधानमंत्री का आवास स्थित है, उसे एक कड़ा संदेश दिया जाएगा कि बीजेपी के नेतृत्व वाली सरकार का समय अब पूरा हो गया है। आपको बता दें कि इस रैली को लेकर कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया और कहा कि पार्टी प्रमुख मल्लिकार्जुन खड़गे और कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी सहित अन्य वरिष्ठ नेता रैली को संबोधित करेंगे। जयराम रमेश ने यह भी बताया कि ये किसी व्यक्ति विशेष पर केंद्रित रैली नहीं है, उनका इशारा अरविंद केजरीवाल की तरफ था, इसलिए इसे Loktantra Bachao Rally कहा जा रहा है। ये किसी एक पार्टी की रैली नहीं है, इसमें करीब 27 से 28 दल शामिल हैं। INDIA गठबंधन के सभी घटक इस रैली में हिस्सा लेंगे और उनकी ये टिप्पणी इस दृष्टि से बेहद महत्वपूर्ण है कि आम आदमी पार्टी के नेता इस रैली को प्रवर्तन निदेशालय द्वारा दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार किए जाने के विरोध में आयोजित रैली के रूप में पेश कर रहे हैं। ये पूछे जाने पर कि क्या सोनिया गांधी रैली में शामिल होंगे, जयराम रमेश ने बताया कि कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे और पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी निश्चित रूप से शामिल होंगे, जबकि सोनिया गांधी इसमें भाग ले सकती हैं। वहीं Indian National Developmental Inclusive Alliance यानी INDIA ने 17 मार्च को मुंबई में लोकसभा चुनाव का अपना बिगुल फूंका था और चुनाव तारीखों की घोषणा के बाद विपक्षी गठबंधन की ये दूसरी बड़ी रैली होगी। ये भी कहा गया कि इससे गठबंधन के बीच एकजुटता और एकता का संदेश भी दिया जाएगा। इस रैली में विपक्षी नेता बढ़ती महंगाई, 45 साल में सर्वाधिक बेरोजगारी दर, आर्थिक असमानता, सामाजिक ध्रुवीकरण और किसानों के खिलाफ अन्याय के मुद्दे उठाएंगे। कांग्रेस ने यह भी जानकारी दी कि एक और प्रमुख मुद्दा जो उठाया जाएगा वो है केंद्रीय एजेंसियों के दुरुपयोग का मामला। ईडी और सीबीआई किस तरीके से आ, निशाना बना रही है राजनेताओं को, ये मुद्दा उठाया जाएगा। और रमेश ने यह भी आरोप लगाया कि विपक्षी दलों को राजनीतिक रूप से निशाना बनाने की कोशिश में दो मुख्यमंत्रियों और कई मंत्रियों को गिरफ्तार किया गया है। ये भी कहा कि ये उस मानसिकता को दर्शाता है कि प्रधानमंत्री विपक्षी दलों को राजनैतिक और आर्थिक रूप से कमजोर करना चाहते हैं। पूर्व केंद्रीय मंत्री जयराम रमेश ने यह भी बताया कि चुनावी बॉन्ड के माध्यम से जबरन वसूली और कांग्रेस को कर आतंकवाद यानी टैक्स टेररिज्म से निशाना बनाए जाने के मुद्दे भी हम रैली में उठाएंगे। उन्होंने ब्यौरा दिए बिना कहा कि हमें आयकर विभाग ने दो और नोटिस दे दिए हैं और रैली का सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य संविधान की रक्षा करना है। दावा किया है कि संविधान खतरे में है क्योंकि भाजपा नेता कर रहे कह रहे हैं कि इसका पुनर्लेखन करना चाहते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि अगर संविधान बदला गया तो इसमें निहित धर्मनिरपेक्षता, समाजवाद और सामाजिक न्याय खतरे में पड़ जाएगा। कांग्रेस नेता ने यह भी कहा कि रैली किसी एक व्यक्ति की रक्षा के लिए नहीं है, ये संविधान की रक्षा के लिए है। आपको बता दें कि उन्होंने कहा कि झारखंड के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन और वही एसपी प्रमुख रांकपा प्रमुख शरद पवार और राष्ट्रीय जनता दल नेता तेजस्वी यादव, माकपा की बात करें तो महासचिव सीताराम येचुरी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी भाकपा के महासचिव डी राजा, नेशनल कॉन्फ्रेंस नेता Farooq Abdullah, People's Democratic Party PDP के प्रमुख महबूबा मुफ्ती, सपा प्रमुख अखिलेश यादव, द्रविड़ मुनेत्र कषगम यानी कि डीएमके के तिरुचि शिवा और तृणमूल कांग्रेस के डेरेक ओब्रायन समेत अन्य लोग रैली में हिस्सा लेंगे। वहीं आपको बता दें कि कल्पना सोरेन भी दिल्ली पहुंच गई हैं। कल उन्होंने सुनीता केजरीवाल से मुलाकात की थी, आज रैली में वो भी हिस्सा लेंगी। तो आज इस रैली पर हमारी नज़र बनी रहेगी और इससे जुड़ी हुई सभी अपडेट आपको देंगे।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।